शेखर सुमन का रिया पर सवाल, इतना महँगा वकील कैसे हायर किया, स्पॉन्सर कौन है? शेखर सुमन ने कहा, अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो उनके जाने के बाद आप उनके परिवार के साथ कम से कम कुछ वक्त बिताते हैं, लेकिन रिया ने यूटर्न ले लिया। वहीं केस लड़ने के लिए रिया चक्रवर्ती ने हिंदुस्तान का सबसे महँगा वकील हायर किया है, जबकि उनकी एनुअल इनकम 14 लाख है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर इतना महँगा वकील उन्होंने हायर कैसे किया, कौन उसे स्पॉन्सर कर रहा है? गैंग ऑफ फिल्मिस्तान छोड़ने की तैयारी में है शिल्पा शिंदे, कहा सुनील ग्रोवर के साथ काम नहीं करना। शिल्पा अब comedy show gang of Filmistan में कम बैक करने जा रही हैं। ये शो 31 अगस्त से टीवी पर शुरू होने जा रही है, लेकिन इससे पहले ही शो अनचाहे कारणों से चर्चे में आ गया। दरअसल शिल्पा इस शो को छोड़ने का मन बना रही है क्योंकि वे शो के मेकर्स और प्रोडक्शन के काम से खुश नहीं हैं। इस इंटरव्यू में शिल्पा ने कहा कि वे सुनील ग्रोवर के साथ काम नहीं करना चाहती हैं और शो के मेकर्स ने कहा था कि वे इस बात का ख्याल रखेंगे, लेकिन शो के मेकर्स अब तक अपने वादे पर खरे नहीं उतरे और शिल्पा इस शो को छोड़ने का मन बना रही हैं। पुनीत इस्सर के बेटे ने बनाई सुसाइड पर फिल्म, कोरोना से है कनेक्शन ना कि सुशांत से। बेटे की फिल्म की बात करते हुए पुनीत इस्सर कहते हैं कि मुझे अपने बेटे पर गर्व है कि उसने इतनी मेहनत से ये फिल्म बनाई है और मैं एक बात साफ करना चाहता हूं कि इस फिल्म का सुशांत डेथ केस से कोई लेना देना नहीं है। दरअसल कोरोना के चलते जो बेचारे एक्टर एक्ट्रेस डिप्रेशन जैसे समस्याओं के चलते सुसाइड कर रहे हैं, उसे देखते हुए हमें लगता है कि इस तरह की फिल्म बनाई जानी चाहिए जिससे लोगों के बीच ये मैसेज जाए कि सुसाइड किसी समस्या का हल नहीं है और हमारी ये फिल्म लोगों को डिप्रेशन से उभारने की प्रेरणा देती है। कपिल शर्मा ने कहा, लाइव ऑडियंस के बिना शो को फिल्माना अधूरा सा लगता है। कपिल ने कहा, मुझे लगता है कि कॉमेडी लोगों को काफ़ी प्रभावित करती है। एक लंबे और थकाऊ दिन के बाद सभी चाहते हैं कि वे कुछ समय के लिए अपने साथ हुए सभी चीज़ों को भूल जाएं और राहत महसूस करें। तो हाँ, कॉमेडी के और भी अधिक शो प्रसारित किए जाने चाहिए। कोरोना के चलते सावधानी उपायों को ध्यान में रखते हुए शो की शूटिंग फिलहाल बिना लाइव ऑडियंस के हो रही है। इस पर बात करते हुए कपिल ने कहा, मैंने जितने भी साल काम किए हैं, मेरी सफलता में दर्शकों की काफ़ी अहम भूमिका रही है। जब कभी मैं परफॉर्मेंस करता हूं तो उस पर लोग मुझे अपनी प्रतिक्रिया देते हैं, जिससे मुझे इसे आगे बरकरार रखने में मदद मिलती है। चूँकि अभी महामारी के चलते सेट पर हम ऑडियंस को नहीं बुला पा रहे हैं, तो उनके बिना काफ़ी खाली खाली सा लगता है। हालांकि अर्चना जी सबका हिस्सा बरकरार कर देती हैं।
बॉबी देओल ने कहा, सरनेम के दम पर 25 साल तक इंडस्ट्री में नहीं टिके रह सकते। बॉबी ने भाई भतीजावाद की बहस पर कहा कि केवल पारिवारिक पृष्ठभूमि कलाकारों को फिल्मों की इस गला काट दुनिया में नहीं रहने दे सकती, लेकिन कड़ी मेहनत और प्रतिभा की दम पर ऐसा हो सकता है। हर कोई किसी न किसी परिवार से आता है, लेकिन केवल अपने परिवार का नाम आपको उद्योग में 25 साल तक टिके नहीं रहने दे सकता। हमारे माता पिता हमें अच्छी शिक्षा, परवरिश सब कुछ देते हैं। जब बच्चे बड़े होते हैं तो डॉक्टर की इच्छा अपने बच्चों को डॉक्टर बनाने की होती है। वैसे ही हर क्षेत्र के लिए, फिर चाहे बिजनेसमैन हो, मीडिया बैरन हो या एक उद्योगपति, सभी चाहते हैं कि उनके बेटे उनके नक्श कदम पर चलें। मेरे पिता अभिनेता हैं, इसीलिए उन्होंने हमारे लिए वही सोचा। शुरुआत में इसका फ़ायदा होता है, लेकिन उसके बाद की यात्रा तो अकेले ही करनी पड़ती है। भूमि पेडनेकर का कहना है कि फिल्मों में महिलाओं को कमतर नहीं दिखाया जाना चाहिए। भूमि कहती हैं, हमें लैंगिक भेदभाव के आधार पर बनी सोच में बदलाव लाना चाहिए। महिलाओं और पुरुषों को दिखाए जाने के ढंग में परिवर्तन लाना चाहिए। महिलाओं को कमतर नहीं आंका जाना चाहिए। हमें भी इच्छाएं हैं, महत्वाकांक्षाएं हैं, हमारी भी अपनी शारीरिक व भावनात्मक ज़रूरतें हैं और हमें संतुलन बनाए रखने की भी क्षमता है। मेरे ख्याल से महिलाओं में सुपर पावर है। मुझे लगता है कि हमें फिल्मों में इन्हें दिखाए जाने की आवश्यकता है। वहीं भूमि आगे कहती हैं, ठीक इसी तरह से फिल्मों में पुरुषों को जिस अंदाज में पेश किया जाता है, हमें उसमें बदलाव लाना होगा। हम पुरुषों पर यह कहकर काफ़ी ज़्यादा दबाव डाल देते हैं कि उन्हें ताकतवर बनना होगा, वे रो नहीं सकते, अपनी भावनाओं को खुलकर जाहिर नहीं कर सकते। सड़क टू बनी अब तक की सबसे खराब रेटिंग वाली फिल्म, लोगों ने उड़ाया मजाक। एक तरफ जहां social media पर लोग इस फिल्म को लेकर लगातार नेगेटिव ट्वीट्स कर रहे हैं, तो वहीं रेटिंग के मामले में इस फिल्म ने अजय देवगन और तमन्ना भाटिया की फिल्म हिम्मत वाला, सैफ अली खान की फिल्म हम शकल और राम गोपाल वर्मा की फिल्म आग से भी कम रेटिंग पाकर अब तक की सबसे खराब रेटिंग वाली फिल्म बन चुकी है। आईएमडीबी की ओर से सड़क टू को 1.1 रेटिंग दी गई है, जबकि इससे पहले हिम्मत वाला, हम शकल और आग को 1.7 रेटिंग दी गई थी। कंगना रनौत बोली, मुझे मूवी माफिया गुंडे से ज़्यादा मुंबई पुलिस से खतरा है। social media पर एक फैन ने लिखा कि करीब 100 घंटे और 4 दिन हो चुके हैं जब कंगना रनौत ने बॉलीवुड ड्रामा माफिया का भांडा फोड़ा था। साथ ही खुद के लिए सेफ्टी की डिमांड की थी। महाराष्ट्र सरकार ने अभी तक उन्हें कोई भी सेफ्टी नहीं दी है। इस पर कंगना ने रीट्वीट करते हुए लिखा, आपका शुक्रिया सर, मुझे मूवी माफिया गुंडे से ज़्यादा मुंबई पुलिस से डर लगता है। मैं हिमाचल सरकार या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट से सेफ्टी लेना चाहती हूँ, मुंबई पुलिस से बिल्कुल नहीं।
मंदाना करीमी ने कहा, Instagram को अलविदा, बोली तुम सबने मुझे धोखा दिया और हैरेस किया। Bigg Boss nine contestant Mandana Karimi social media पर काफ़ी एक्टिव रहती हैं। हाल ही में मंदाना करीमी ने एक वीडियो पोस्ट कर कहा कि वह Instagram को अलविदा कह रही हैं। दरअसल मंदाना ने कुछ समय पहले सिर्फ तौलिए में अपनी कुछ तस्वीरें पोस्ट की थीं, जिसके बाद वह जमकर social media पर ट्रोल हुई। मंदाना ने इस वीडियो में यह भी बताया कि किस तरह उन्हें लोग टारगेट बना रहे हैं। आलिया का सफर और मुश्किल कर देगी महेश भट्ट की ये सड़क। 1999 में भट्ट साहब ने जब निर्देशन से संन्यास लिया था तो उनके पीछे कई क्लासिक और कल्ट फिल्मों की विरासत थी, जिसकी सार्थकता आज भी बनी हुई है। अर्थ, सारांश, नाम डैडी, आशिकी, दिल है कि मानता नहीं, जख्म नाजायज, इसमें से एक नाम 1999 की सड़क भी है, जिसका पार्ट टू भट्ट साहब 2020 में लेकर आए और जिसके जरिए निर्देशन ने अपनी वनवास को खत्म किया है। मगर महेश भट्ट की शानदार विरासत के मद्देनजर यह वापसी बेहद निराश और उदास करने वाली है। लगभग सवा दो घंटे की सड़क टू खत्म होने के बाद जहन में यही ख्याल आता है कि इससे तो बेहतर था सड़क दूसरी बार देख लेते हैं।